तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Get All Doled Up इसका हिंदी में मीनिंग होता है बहुत सजदजकर त्यार होना तो चलिए इसके सेंटेंस के स्ट्रेक्टर के बारे में बात करते हैं इसमें आपको सब्जेक्ट उसके बाद हेल्पिंग वर्ग और उसके बाद आपको यूज करना है Get All Doled Up और उसके बाद आपके अधरवर्सिस में यूज होंगे और यह स्ट्रेक्टर आपका चेंज भी होता रहेगा तो देखिए कुछ एग्जम्पल्स देखते हैं जैसे कि वह पार्टी में जाने को बहुत सजदजकर त्यार होती है See gets all doled up to go to party अब यहाँ पर देखिए See gets all doled up यह आपका स्ट्रेक्चर से आया है और यहाँ पर get के साथ ऐसे लग गया है जैसे कि यह present का indefinite sentence है नेक्ट देखिए राम स्कूल जाने के लिए इतना सजदजा राम got all doled up to go to school इतना सजदजकर कहां जा रहे हो got all doled up where are you going तो इस तरह से आप अलगलग sentence का use करेंगे अब आपकी practice के लिए है तुम इतना सजदजकर किस से मिलते हो तो इसको आपको translate करना है और comment box में इसका जवाब देना है तो वीडियो कैसे लेगी है जरूर बताएगा